CS exams June 2023, less than 15 days left. बहुत ज्यादा मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट है सर, क्या करें समझ नहीं आ रहा। दो दो मॉड्यूल दे रहे हैं, पूरे वीडियो को देखिए अगर आपको मोटिवेट होना है, अगर आप जानना चाहते हैं कि नेक्स्ट 14 टू 15 डेज आपको क्या करना है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। This is CA Nikunj Goenka, your tax mentor, and I teach tax in CS, CS, CMA for inter and final students, DT and IDT both. CS के स्टूडेंट्स के लिए ये स्पेसिफिक वीडियो बना रहा हूं क्योंकि उनका एग्जाम्स अभी कमिंग नेक्स्ट 15 डेज के बाद होने वाला है। And CS executive as well as CS professional के स्टूडेंट्स के माइंड में डेफिनेटली बहुत सारे थॉट्स आ रहे होंगे कि सर एग्जाम को लेके हम बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड है, कैसे होगा, एक ग्रुप दे दो ग्रुप दे वाला सीन तो चला गया, लेकिन अब क्या करना चाहिए, हम बहुत सारे टॉपिक्स छोड़ के बैठे हैं, क्या हमें वो टॉपिक्स को रिवाइज कर, टॉपिक्स को दोबारा से पढ़ना चाहिए कि जो ऑलरेडी पढ़ चुके टॉपिक्स उसको करना चाहिए, हमारा लाइफस्टाइल क्या होना चाहिए, हमारा सोच क्या होना चाहिए, हम बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो चुके हैं। तो guys let me tell you, अब से लेकर नेक्स्ट 14 डेज तक चिल करिए। सर क्या बोल रहे हैं, चिल करिए। चिल करना मतलब ये नहीं कि आप बस सोते रहिए, आपको पढ़ाई करना है, आपको स्टडी करना है, बट उतना ही करना है जितना आप सक सको। बहुत ज्यादा ओवर प्रेशर अभी ले लोगे ना तो एग्जाम वाले जो मंथ है, एग्जाम वाला जो आपका मंथ है जून, वो बहुत ज्यादा आपका टीडीएस जाने वाला है, तो आपको उसके लिए एनर्जी बचा के रखना पड़ेगा। तो नेक्स्ट 14 डेज मैं कुछ आपको टिप्स दे रहा हूं, आप उससे डेफिनेटली मोटिवेटेड रहेंगे और आपको कभी भी लो फील नहीं आएगा अगर आप ये सब काम करोगे तो। पहला number 1, you should not take stress और you should not panic, because देखिए स्ट्रेस लेने से कुछ नहीं होगा। अल्टीमेटली आपके बॉडी में कुछ ऐसे हार्मोन्स है जो अगर रिलीज होंगे तो आप स्ट्रेस में आ जाओगे, और अगर आप स्ट्रेस में आ जाओगे तो definitely you will panic yourself, and if you panic yourself things will become worse for you. ठीक है, it will not be good for you. तो बेटर है कि आप पैनिक मत करिए, जो है आपको उसी तरीके से उसको अपने वे में एब्जॉर्ब करना पड़ेगा and you have to live with it guys. अगर आपने अभी तक कुछ अच्छे से पढ़ा नहीं है, अगर आपने कुछ सब्जेक्ट छोड़ कर रखा है, आपकी प्लानिंग प्रॉपर नहीं है, तो आपको इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आप चीज को एक्सेप्ट कर लेते हो ना तो things will become easy for you, और फिर आप इस चीज को अब्जॉर्ब कर लेते हो। तो you don't take stress please. Stress लेके कुछ नहीं होगा, बल्कि अगर आप स्ट्रेस नहीं लोगे ना तो अगर आप कुछ चीज नहीं कर पा रहे तो वो चीज आप कर पाओगे। तो please don't take stress. Number 2, please don't start a new topic. कोई भी नया टॉपिक अभी मत पढ़िए, समराइज करिए जो टॉपिक्स आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बहुत सारा टॉपिक्स आप पढ़ चुके हैं, बिलीव मी वही से क्वेश्चंस आएगा। अगर आपने कोई टॉपिक छोड़ दिया तो अपने माइंड को समझा लो, अभी अब वो टाइम नहीं है कि अब आप दोबारा से कोई न्यू टॉपिक को उठाओगे, क्योंकि जितना टाइम आप न्यू टॉपिक को समझने में लगाओगे उतना टाइम आप बहुत सारे टॉपिक्स को रिवाइज कर लोगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाएगा।
Trust me, अभी कॉन्फिडेंस की दरकार है, अभी मोटिवेशन की दरकार है, अभी बूस्टर की दरकार है। अभी ये सब बिल्कुल भी सोचने का टाइम नहीं है कि हम जो टॉपिक्स छोड़ दिए उसको एक बार दोबारा से पढ़ ले क्या, नहीं, टाइम बिल्कुल भी नहीं है। जो हो गया, जो नहीं हुआ नहीं हुआ। तो समराइज करिए, try to collate all the things from all the different corners and don't try any new things. Sir please, अभी टाइम है, जितना ज्यादा आप रिटन प्रैक्टिस करो, because in your CS executive theory topics बहुत ज्यादा आता है, तो you should practice writing. कम से कम आपको दिन में एक से दो घंटा लिखना चाहिए, because if you try to write, if you start writing, it will be in habit of writing. Definitely in examination आपको कोई भी चीज नया नहीं लगेगा। क्या होता है ना, एग्जामिनेशन में अगर आपने सडनली पहली बार अगर लिखो, लिखेंगे या पहली बार कोई नया चीज ट्राई करेंगे, पहली बार एक एग्जाम एनवायरनमेंट में जाएँगे, तो definitely you will not be confidence and definitely वहाँ पर जाके आप हो सकते हैं ब्रेकडाउन हो जाए। तो एग्जाम में ब्रेकडाउन होए, इससे बेटर है अभी आप ब्रेकडाउन हो जाओ, अभी दोबारा से आप खड़े हो जाओ, दोबारा से अपने मिस्टेक्स को रेक्टिफाई कर लो, सो that in examination आप ब्रेकडाउन नहीं हुए। तो आप जितने प्रैक्टिस कर सकते हैं पेपर्स को, पास्ट टर्म पेपर्स को, या फिर जो भी आपके रिसोर्स मटेरियल्स है, क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो, उतना आप प्रैक्टिस करिए for various subjects. You will only decide whether you will pass और fail. Let me tell you guys, let me tell you, आप ही डिसाइड करोगे आपका मतलब, मतलब ठीक है, डेस्टिनी में बिलीव करता हूं वो भी सही है, बट आप ही डिसाइड करोगे, आपका परफॉर्मेंस डिसाइड करेगा। आप एग्जामिनेशन में पढ़ लिए, एग्जाम के पहले पढ़ लिए, that's not the only thing, your execution is very very important. Let me tell you, आप किस तरीके से पेपर को एग्जीक्यूट करते हो, that is very very relevant for your examination. Let me tell you guys. तो जितने भी सीएस के स्टूडेंट्स हैं, मैं आपसे फोल्डेड हैंड्स के थ्रू आपसे विनती करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज एग्जीक्यूशन पे ध्यान दीजिए। अब रिवीजन हो गया, जितना करना था कर लिए, रिवीजन और जितना करना है तो टाइम बचा तो कर लीजिए, बट अभी एग्जीक्यूशन स्ट्रेटेजी बनाना है कि हमें किस तरीके से एग्जीक्यूट करना है, how do we actually want to और वो have to attempt the paper of different subjects. तो you will only decide, your performance will decide whether you will pass और फेल, और कोई डिसाइड नहीं करेगा सर। प्लीज अभी गर्मी की टाइम है, बहुत हॉट सीजन चल रहा है इंडिया में in various parts of the country, तो you should definitely drink adequate water and please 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 अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए ताकि आप और अच्छे से परफॉर्म कर पाए। Let me tell you, इसका मैजिक होता है, अगर आप पानी पीते रहते हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा इनफ फीलिंग, फील करते हो। Please eat light food, junk food मत खाइए, फ्रूट्स ज्यादा से ज्यादा इंटेक करिए, लाइट फूड खाइए, मम्मी जैसा बोलती है वैसा करिए, क्योंकि मम्मीज हमारे हेल्थ का बेटर ध्यान रखती है हमसे ज्यादा, ठीक है। Focus on revision and practice, revision पे ज्यादा फोकस करिए, प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस करिए, दोनों चीज पे ही फोकस करिए। आपको बिल्कुल भी नए टॉपिक्स को नहीं देखने हैं। अगर आप मान लो टैक्स में, मान लो एग्जांपल मैं बताता हूं, अपने जीएसटी में सप्लाई चैप्टर छोड़ के रखा है, एग्जेम्पशन चैप्टर छोड़ के रखा है, छोड़ दो, नहीं आएगा उसमें से, दिमाग को समझा लो। अगर पेपर में देख भी लिए तो कोई टेंशन नहीं है, आपको करके नहीं जाना है।
Don't spend too much time in YouTube. Social media is definitely a blessing in disguise, but definitely social media is also a negative factor in a student's life. अगर आप बहुत ज्यादा टाइम सोशल मीडिया में दे रहे हो, बहुत स्टूडेंट्स बोलते हैं सर हम तो पढ़ ही रहे हैं। अरे भाई साहब, अभी तुमको जो टाइम है ना, कुछ सेल्फ स्टडी बोलकर भी होता है, तुम सोशल मीडिया के साथ एग्जाम नहीं देगा, एग्जामिनेशन वाले दिन आप खुद से रहोगे तो वहां पर आपको सोशल मीडिया हेल्प नहीं करेगा। Try to understand. तो आप उतना ही सोशल मीडिया में एंगेज रहिए, यूट्यूब देखिए जहां पे आपको मैराथन्स देखना है, दैट्स इट। वो भी मैराथन ऐसा नहीं कि एक एक सब्जेक्ट का दो दो तीन तीन टीचर का मैराथन देख रहे हैं। से फॉर एग्जांपल अगर आप टैक्स का मेरा जीएसटी का महा मैराथन देख लिए तो आपको दोबारा से किसी का महा मैराथन नहीं देखना है। अगर आपको मेरे में बिलीव है, आप दोबारा से जीएसटी का मैराथन तीन तीन चार चार टीचर का देख रहे हैं, इनकम टैक्स का मैराथन तीन तीन चार चार टीचर का देख रहे हैं, तो उससे बात नहीं बनेगी। तो you will not spend too much time in YouTube. This will save your time and definitely this will act as a blessing in disguise in your preparation. Have adequate 6 to 7 hours of sleep. Please ज्यादा से ज्यादा 6 टू 7 आवर्स आप स्लीप लीजिए, बिकॉज अगर आप स्लीप नहीं लोगे तो डेफिनेटली आपके ब्रेन को रेस्ट नहीं मिलेगा। आपके ब्रेन को रेस्ट करना बहुत जरूरी है और अगर पॉसिबल हो, which I think you should do, 10 minutes कम से कम डेली आप मेडिटेट किया करिए। डेली आपको 10 मिनट्स मेडिटेशन पे ध्यान देना चाहिए। इससे आपका जो, जो भी आप पढ़े हो ना, आपकी मेमोरी बहुत स्ट्रांग होगी और आपके ब्रेन को बहुत ज़्यादा पीस मिलेगा और ब्रेन क्या करेगा, चीज़ों को रिकॉल करेगा। तो ये सब चीज़ गाइस लास्ट के 10-15 डेज में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। थिंक अबाउट योर पेरेंट्स। मैं तो हमेशा एक ही चीज़, मेरा मोटिवेशन सबसे बड़े मेरे पेरेंट्स है, ठीक है, कि मैं हमेशा यही सोचता था कि यार जिस दिन मेरी रिजल्ट आएगी उस दिन मेरे पेरेंट्स के फेस में स्माइल होनी चाहिए और वो स्माइल लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, उसके लिए मैं मोटिवेटेड रहता था। तो आप भी यही करो अपने पेरेंट्स के लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, जो भी आपके वेल विशर्स हैं उनके लिए आप ये मेहनत करो कि बॉस मैं उनके लिए करूंगा, इफ नॉट फॉर मी मैं उनके लिए करूंगा। मैंने कोर्स अपने मर्जी से ज्वाइन किया था और उनको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि I am also eligible to become a company secretary. CS. You have to add this two letter name before two letter before your name CS, and उसके लिए आप जो कर सकते हैं अभी करिएगा। इस ट्रस्ट मी, ये 15 डेज डिसाइड करेगा कि आपका एग्जाम्स कैसा जाने वाला है। तो नेगेटिव होना बिल्कुल भी नहीं है, पॉजिटिव रहिए, हर चीज में पॉजिटिव को खोजिए। अगर आज आप नहीं पढ़ पाए तो ये इसमें भी पॉजिटिविटी खोजिए, चलो मेरे को रेस्ट मिल गया। अगर आप बहुत ज्यादा पढ़ लिए तो इसमें भी पॉजिटिव देखिए कि मैंने कल का पढ़ाई आज ज्यादा कर लिया। बट अपने आप को बैलेंस रखिए प्लीज, अपना हेल्थ का ध्यान रखिए। Eat lot of lots and lots of, uh, you know fruits, Drink adequate water, please heavy food मत खाइए जिससे आपको नींद आए। अवॉइड राइस, अगर आपको राइस से नींद आते है तो राइस मत खाइए, और अगर आपको राइस से च-, बिना चलता नहीं तो राइस के डिपेंड, मतलब जो भी आपके बॉडी को सूट करता है, कुछ भी नया चीज मत करिए कि एग्जाम आ रहा है तो कुछ नया चीज करे। अगर आपका साइकिल, एक चीज याद रखिएगा, आपका जो एग्जामिनेशन का टाइम है, आपकी जो एग्जामिनेशन की टाइम है, आपका स्लीपिंग का जो साइकिल है ना, आपको उसी के हिसाब से मेंटेन करना पड़ेगा, राइट। आपका एग्जामिनेशन का जो टाइम है, आपका स्लीपिंग साइकिल आपको उसी के हिसाब से मेंटेन करना पड़ेगा। तो मान लो आपका एग्जामिनेशन का जो टाइम है वो नाइन टू ट्वेल्व है, तो नाइन टू ट्वेल्व अगर आप है तो आपको डेफिनेटली सुबह 5 बजे तो मिनिमम उठना ही पड़ेगा। तो 5 बजे उठने के लिए आपको 10 बजे 11 बजे सोना पड़ेगा, और अगर अभी आप सोते हो रात का 3 बजे तो डेफिनेटली आपका बॉडी साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा। तो अभी टा-, राइट टाइम है आपको अपना टाइम अकॉर्डिंगली चेंज करना पड़ेगा, आपके बॉडी को अडेप्ट करने के लिए टाइम लगेगा कि आप जल्दी उठिए। तो प्लीज ये सब इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर ध्यान दीजिए जो मैं आपको समझा रहा हूँ गाइस, ठीक है ना। तो एग्जाम में मोटिवेटेड रहिए एंड I am sure कि आप बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे, बिकॉज आपने जो भी पढ़ा है, जिस भी टीचर ने आपको जो भी पढ़ा है उन पे बिलीव रखिए, गॉड पे फेथ रखिए, अपने आप पे फेथ रखिए, and definitely you will come out with flying colours. Let me tell you, let me assure you, अगर आपने मेहनत किया है तो universal law of attraction work करेगा और आपके ऊपर आपके डेफिनेटली आपके चांसेस बहुत हाई है कि आप डेफिनेटली एग्जाम्स में बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर करेंगे। और तो बहुत ही ज्यादा मैं बीच-बीच में आपके साथ कनेक्टेड रहूंगा कि सर वो 1.5 डेज का एग्जाम स्ट्रैटेजी बताइए, कैसे मैं 1 डे में पूरा टैक्स रिवाइज कर सकता हूं, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल दिसंबर 23 का CS Executive का हमारा जो बैचेस है वो फुल फ्लेजेड चल रहा है, रिकॉर्डेड बैचेस अवेलेबल है। अगर आपको कोई फ्रेंड्स है जो लेना चाहे तो आप do refer our classes to your friends for CS Executive tax laws December 23। So till then, take care, God bless you, bye bye guys, and yes, stay motivated, because if you are not motivated, who will motivate your, you? So you have to stay motivated, right guys? So thank you so much for watching this video. Subscribe our YouTube channel for regular updates and press the bell icon button to get all the real-time updates. Thank you so much. Bye bye. Take care. God bless you.